अगर आप घर में workout करते हो, आपके पास कोई जिम इक्विपमेंट नहीं है, फिर भी आप अपना shoulder मसल को अच्छे से ट्रेन कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ दो ईंट चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ईंट का अगर वेट आपको कम लगे तो आप ईंट को पानी में भिगो के रख सकते हो, आपका ईंट का वेट बढ़ जाएगा, आप अच्छे से shoulder मसल को एक्टिवेट कर पाओगे। तो यहाँ पर आपका पहला एक्सरसाइज होगा अपराइट रो। इस तरह अपराइट रो है, यहाँ पर आपका shoulder मसल ही एक्टिवेट होगा। ट्रैप्स मसल को आपको नॉर्मल रखना है। बहुत लोग यहाँ पर ट्रैप्स मसल को इस तरह उठा लेते हैं, इस तरह ट्रैप्स को उठा लेते हैं, बट आपको ये नहीं करना है, आपको सिर्फ shoulder मसल को एक्टिवेट करना है। इस तरह आप बीस रेपिटेशन लगाइए इसका और चार सेट कंप्लीट कीजिए इसका। पहला एक्सरसाइज हो गया। दूसरा एक्सरसाइज आपको यहाँ पर front raises करना है, इस तरह, इस तरह आप कीजिए front raises. जितना हो सकता है बॉडी को स्टेबल रखने के लिए कोशिश कीजिए। नाइन्टी डिग्री तक आप उठाओगे तो भी चलेगा। इसका भी आपको एक एक हाथ में पंद्रह करके टोटल थर्टी रेपिटेशन, तीस रेपिटेशन मारना है, चार सेट कंप्लीट करना है। तो यह आपका दूसरा एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया front raises. तीसरा एक्सरसाइज आपको यहाँ पर साइड राइजेस करना है, बॉडी स्टेबल रहेगा, इस तरह आप वेट उठाइए। इसका भी आपको टोटल पंद्रह रेपिटेशन मारना है, चार सेट कंप्लीट करना है। आपको यहाँ पर मसल माइंड कनेक्शन अच्छे से बनाना है, नहीं तो आपका मसल एक्टिवेशन ठीक से हो नहीं पाएगा। तो यह आपका तीसरा एक्सरसाइज। फोर्थ एक्सरसाइज आपको यहाँ पर रेयर डेल्ट फ्लाई मारना है। आप सामने की तरफ बेंट होगे, थोड़ा सा झुकोगे, स्पाइन सीधा रहेगा और इस तरह आप वेट उठाइए। इसे रेयर डेल्ट फ्लाई बोलते हैं। इसे आपको पंद्रह रेपिटेशन चार सेट कंप्लीट करना है। तो ये हो गया आपका fourth exercise. Last exercise, last exercise करने के लिए आपको कोई ईंट नहीं चाहिए, बॉडी वेट से करोगे आप, आ, जो है पाइक पुशअप, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। इस पोजीशन से आप पूरा shoulder आपका यहाँ पर shoulder के ऊपर आपको प्रेशर डालना है, आपका पूरा बॉडी स्ट्रेट रहेगा। इस तरह आप नीचे जाइए, ऊपर आइए। इसे आप पंद्रह रिपीटेशन मारिए और चार सेट इसका आप कंप्लीट कर लीजिए। तो ये पांच एक्सरसाइज आप घर में कीजिए। पहला जो चार workout है उसके लिए आपको ईंट चाहिए होगा। लास्ट का जो एक्सरसाइज है पाइक पुशअप, अगर आप बिगिनर हो तो मैंने आपको जैसे दिखाया है वैसे आप कीजिए, बट अगर आप इंटरमीडिएट लेवल में पहुंच गए हो तो आप अपना पैर बेड के ऊपर रखिए, फिर आप पुशअप लगाइए। इससे आपका जो shoulder मसल का एक्टिवेशन अच्छे से हो पाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको टोटल एक्टिवेशन करने के लिए workout दिखा दिया है। आपका फ्रंट डेल्टॉइड, आपका रेयर डेल्टॉइड और आपका जो मिडिल डेल्टॉइड है, हर एक मसल को ट्रेन करने के लिए मैंने आपको workout दिखा दिया है। इसे आप घर में ज़रूर परफॉर्म कीजिए। अगर आप इंटरमीडिएट लेवल में हो तो आप तीन सेट कीजिए, सॉरी अगर आप बिगिनर हो तो आप तीन सेट कीजिए, अगर आप इंटरमीडिएट हो तो चार सेट कीजिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं, अब तक के लिए बाय।